हेलो, गुड इवनिंग, मैं Pawan Rao, YouTube channel maths with Pawan Rao में। जैसा आप लोगों को पता है, हम लोग एक सीरीज चला रहे थे और ये मैं क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। थ्योरी आपको कंप्लीट करवा दी थी और बीच-बीच में आप तो थ्योरी भूल नहीं जाओ बीच-बीच में, इसलिए मैं कुछ क्वेश्चंस करवा देता हूँ और मैं वो वाले क्वेश्चंस करवाता हूँ जिसमें आप लोग जो प्रीवियस ईयर्स के आए हुए क्वेश्चंस हैं, और आप लोगों को ये हंड्रेड परसेंट मैं बताता हूँ कि प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं वो अब आपको आसान लगेंगे। क्यों? क्योंकि आप एक अच्छे से थ्योरी पढ़ चुके हो और कुछ जो मैंने टफ क्वेश्चंस की सीरीज चलाई थी उसके क्वेश्चंस अगर आप लोग कर चुके हो तो फिर ये क्वेश्चंस एकदम आसान लगेंगे। कुछ क्वेश्चंस मैं 2015 के आपको करवाऊंगा, मैं मेंस के क्वेश्चंस करवाऊंगा इसमें, और कुछ क्वेश्चंस 2014 के मेंस के क्वेश्चंस मैं आपके लिए करवाने वाला हूँ। क्वेश्चंस इतने आसान है, इतने आसान है, खुद को आपको आसान लगेंगे क्वेश्चंस। 17 मेंस का भी आप लोग देख लेना, पेपर में सारे के सारे इस पर अपलोड करूंगा वीडियोस, उसमें आप लोग देख लेना, वो भी आसान ही होंगे अगर आप एक बार टफ सीरीज़ और एक बार अगर अच्छे से थ्योरी कर लेते हो तो। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, आप लोग पढ़ लीजिए, मैं भी पढ़ देता हूँ। कितने आसान क्वेश्चन आए थे देखिए, ये 16 मेंस का क्वेश्चन है, सिक्स, कुछ 16 मेंस, कुछ 15 मेंस और कुछ 14 मेंस के मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा, और कुछ क्वेश्चंस बीच-बीच में मैं छोड़ भी दूंगा जो बहुत ज़्यादा आसान होंगे उनको मैं छोड़ दूंगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम लोग देखते हैं। Triangle A B C is a isosceles triangle, A B equals to A C, A चालीस डिग्री है, बाह्य कोण ए बी डी और बाह्य कोण ए सी ई को जो बी सी को दोनों तरफ बढ़ाने पर बने हैं के द्विभाजक पी ओ और ओ क्यू हैं, तो ओ बिंदु पर अगर मिलते हैं तो बी ओ सी आप लोग बताइए कि कितने डिग्री होगा। इस टाइप से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो अपने पास देखिए इस प्रकार से लिखा हुआ है, एक ट्रायंगल है ए बी सी, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, समद्विबाहु त्रिभुज है। ये आगे बढ़ाने पर इधर डी पर और ये आगे बढ़ाने पर इधर ई तक आगे बढ़ता है। आगे बढ़ा दिया दोनों तरफ, ए बी बराबर ए सी और एंगल ए इक्वल्स टू दिया हुआ हम लोगों को कितना डिग्री दिया हुआ है, चालीस डिग्री। यहाँ पर हम लोगों को कहा है कि बी सी को दोनों तरफ बढ़ाने पर यहाँ पर इस प्रकार से है ए बी डी व ए सी ई जो बी सी को दोनों तरफ बढ़ाने पर बने हैं कि द्विभाजक पी ओ और ओ क्यू, इसका द्विभाजक मान लो पी ओ है और इसका द्विभाजक मान लीजिए ओ क्यू है, इसका द्विभाजक आप लोग मान लीजिए ओ क्यू है, ये यहाँ पर मिलते हैं तो बताइए बी ओ सी कितना होगा, ऐसा हम लोगों से पूछा है। देखो एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर, चाहे इसको बढ़ाने पर मिल ले चाहे इसको बढ़ाने पर, इस प्रकार से बात एक ही है।
चाहे ये इसका भी एंगल बाइसेक्टर होगा, इधर वाले का भी एंगल बाइसेक्टर होगा और ये इधर वाले का भी एंगल बाइसेक्टर होगा। एक्सटीरियर एंगल दो इस प्रकार से, एक्सटीरियर एंगल और एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर जहां पर मिलते हैं, तो ये इतनी चीज़ें इसको देनी ज़रूरी नहीं है। समद्विबाहु त्रिभुज है और ये सारी चीज़ें देनी ज़रूरी नहीं है। अगर वो यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर बना जो एंगल होता है ये होता है 90 degree minus half of angle A, ऐसा मैंने आप लोगों को थ्योरी में लिखवाया था। और मैं फिर कह रहा हूँ ये चीज़ें मैं आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको थ्योरी याद आती रहे। तो अपने पास ये 40 डिग्री है तो 90 में से 40 का आधा अगर 20 माइनस करोगे आप लोग तो अपने पास आंसर आ जाएगा 70 डिग्री, जो कि ऑप्शन में है और यही अपना आंसर है। अगर आप लोग ऐसे भी इसको करना चाहो, 40 डिग्री अगर है तो बचा 140, तो ये होगा 70 डिग्री और ये भी अपने पास होगा 70 डिग्री। ऐसे कंप्लीट अगर करके भी आप लोग सोल्व करना चाहो तो भी आंसर अपने पास वही आना है। ये अपने पास 70 डिग्री है, बाहर वाला जो बचेगा अपने पास वो बचेगा 110 डिग्री, ये 70 है तो बाहर वाला 110, तो ये भी 55 होगा और ये भी 55 होगा। और वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर होते हैं, ये 55, तो ये भी अपने पास 55 डिग्री, ये अपने पास 55 डिग्री हो गया। ऐसे ही सोल्व करके अपने पास 55 डिग्री हो गया, 55 55 110, तो ये तो वही आना है अपने पास 70 डिग्री। तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल और ये सारे देने जरूरी नहीं है, वो तो एक लैंग्वेज बड़ी करने के लिए इसने दे दिया। ये अगर 40 डिग्री है तो ये 90 माइनस हाफ ऑफ है, एक्सटीरियर एंगल जहाँ पर बनता है वो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड आप लोग पढ़ लीजिए। इसमें लिखा हुआ है किसी वृत्त की दो जीवाएं ए बी और सी डी जिनका केंद्रक ओ है एक दूसरे को पी पर काटती हैं। A P B equals to forty degree हो तो A O C plus B O D का मान क्या होगा। जैसा मैंने बोला है, मैं बीच बीच में, हमेशा नहीं, अपना जो चैप्टर चल रहा है मेंसुरेशन चल रहा है, लेकिन बीच बीच में मैं क्वेश्चंस करवाते रहूँगा ताकि थ्योरी आप लोग भूलो नहीं, इसलिए बीच बीच में मैं लेसन डालते रहूँगा। ये देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। अगर आपको थ्योरी अच्छे से पढ़ी है तो, अगर आपने थ्योरी अच्छे से पढ़ी है तो देखिए कितना आसान है। ए सी और बी डी, ए सी और बी डी एक दूसरे को पी पर काटते हैं, ऐसा लिखा हुआ है। A P C equals to forty degree, A C और अपने पास ए बी व सी डी है, सॉरी आपने क्वेश्चन में देखा होगा ए बी और सी डी है। इसने कहा ए पी सी यहाँ पर जो बना कोण है वो अपने पास है 40 degree, A P C equals to forty degree है, तो A O C plus B O D का मान क्या होगा, A O C plus B O D का मान क्या होगा। तो अगर आप लोगों को याद हो तो मैंने बताया था दो कोर्स अगर अंदर की तरफ इंटरसेक्ट करें, ये वाला एंगल अगर एक्स है और इसको अगर वाई माने हम लोग, तो दो कोर्स जहां पर अंदर की तरफ इंटरसेक्ट करें वहां पर बना एंगल, एंगल होता है half of angle X plus angle Y, और इन दोनों का सम ही पूछा है बराबर 40 डिग्री।
जहां पर दोनों इंटरसेक्ट करती हैं ऐसा बताया था या नहीं बताया था? अगर नहीं बताया था आप थ्योरी वापस पढ़िए, पढ़ाया था बताया था याद है तो अच्छी बात है। यहाँ पर बना एंगल दोनों के सम का आधा होता है और एंगल एक्स और वाई पूछा है तो angle X plus angle Y जो आ गया अपने पास वो आ गया 80 डिग्री, ये अपना आंसर है। तो कभी भी आप लोगों को अगर थ्योरी याद होगी तो देखो कितने आसान क्वेश्चन और ये मेंस में आए हुए हैं, ये चीज़ मैं आपको फिर बता देता हूँ। आप लोगों को ऐसा लगेगा कि सर नहीं इतने आसान क्वेश्चंस मेंस में तो नहीं आ सकते, लेकिन आप लोग पेपर प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस देखोगे तो ये आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस मिलेंगे और इन्हीं चीज़ों से आपकी थ्योरी स्ट्रॉन्ग होती है। आप लोग इनको बार बार पढ़ोगे तो आपकी थ्योरी स्ट्रॉन्ग होगी, अच्छे से आप लोग कर पाओगे। आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है, आप लोग इसको पढ़ लीजिए। त्रिभुज ए बी सी में B A C equals to ninety degree, A D perpendicular on B C, यदि B D equals to three, C D equals to four, A D की लंबाई क्या होगी? इस प्रकार से है A B C, B is the right angle, ये ए है, ये बी है और ये सी है, ये राइट एंगल है। यहाँ पर इसने लिखा है कि अपने पास B D equals to three, A D perpendicular on B C, A B A C ये नब्बे डिग्री है, क्वेश्चन में गिवन है ए नब्बे डिग्री है and A D perpendicular on B C, A D जो है वो परपेंडिकुलर है बी सी पर। देखो कितना आसान क्वेश्चन आया हुआ है, सी जी एल मेंस 2015 का क्वेश्चन है। बी डी की लेंथ अपने पास अपने पास तीन है और सी डी की लेंथ चार है, तो ए डी की लेंथ पूछिए। और ये कम से कम आपको एक हज़ार बार बता चुका हूँ, कम से कम है एक हज़ार बार। तो इस प्रकार से यहाँ से एल्टीट्यूड अगर डाल दिया जाए राइट एंगल ट्रायंगल में तो इससे रिलेटेड चार फॉर्मूले आप लोगों को बताए थे, वो चारों फॉर्मूले आप लोग याद कर लीजिए अगर क्वेश्चंस आपको अच्छे से करने हैं तो। और ये मैं इतने इनको टफ नहीं बना सकता क्योंकि प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी मैं करवाता हूँ, टफ क्वेश्चंस भी करवाता हूँ और मैं आसान क्वेश्चन जो बेसिक क्वेश्चंस हैं वो भी करवाता हूँ। तो ये क्वेश्चन अब हार्ड तो कैसे बनाए, आए हैं वैसे आए हैं, अब क्या करें। तो देखो कितना आसान क्वेश्चन है। तो ए डी स्क्वायर बराबर अपने पास होगा थ्री इंटू फोर, ये अपने पास फॉर्मूला मैं आपको लिखवा चुका हूँ, इससे रिलेटेड चार फॉर्मूले। एल्टीट्यूड की लेंथ निकालनी है तो ए डी स्क्वायर बराबर B D into C D, तो ए डी की जो लेंथ आ जाएगी वो आ जाएगी चार का रूट दो, टू रूट थ्री, ये अपना आंसर है। आइए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ हम लोग चलते हैं। चार नंबर बोर्ड पर लिखा हुआ है, आप लोग इसको पढ़ लीजिए। AD is the perpendicular of internal bisector of A, B, C of triangle ABC. If D is drawn through D and parallel to BC to meet AC at E, if the length of AC equals to 12 centimeter, then length of AE is. आसान क्वेश्चन है, एक बार मैं पहले भी करवा चुका हूँ, लेकिन सीजीएल मेंस के क्वेश्चंस आपको करवा रहा हूँ और सीजीएल मेंस में ही आया हुआ है, तो एक बार मैं फिर से समझा देता हूँ और ये क्वेश्चन अब आपको आना चाहिए। इस प्रकार से एक ट्रायंगल है ए बी और सी, इसने कहा है ए बी सी का एंगल बाइसेक्टर, ये ए बी और सी, और ये जो एंगल बाइसेक्टर है, ये जो एंगल बाइसेक्टर है इस पर अपने पास ये यहाँ से यहाँ तक एंगल बाइसेक्टर पर ये एल्टीट्यूड है बी के एंगल बाइसेक्टर पर एल ये जो है ए डी एल्टीट्यूड है यानी परपेंडिकुलर यानी नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है। बी डी पर एंगल बाइसेक्टर पर ए डी परपेंडिकुलर है, नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है। यदि इस, इसके पैरेलल बी सी के पैरेलल एक लाइन यहाँ से खींची जाए जो इसको ई पर मिले, अगर ए सी की लेंथ ट्वेल्व हो तो ए ई की लेंथ बताइए, ऐसा हम लोगों से पूछा गया है। तो क्वेश्चन हम लोग कैसे कर पाएंगे, ध्यान दीजिए बोर्ड पर कैसे सोल्व करेंगे हम लोग। देखिए ये अपने पास एक बात ध्यान रखना, हमेशा और हमेशा मैंने सिखाया था और ये क्वेश्चंस मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ ताकि आपकी थ्योरी अच्छे से क्लियर हो। ये वीडियो देखने के बाद थ्योरी पढ़ो, थ्योरी पढ़ने के बाद ये वीडियो देख लो, थ्योरी अच्छे से आपकी क्लियर हो जाएगी, आपको याद हो जाएगी। अकेली थ्योरी पढ़ने से थ्योरीज अपने पास याद नहीं रहती है। तो यहाँ पर इस प्रकार से है, यहाँ से ध्यान रखना वही लाइन अगर एल्टीट्यूड का काम करे और वही लाइन अगर एंगल बाइसेक्टर हो, इसका मतलब वो आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा और फिर वही लाइन मीडियन का काम करेगी। ऐसा मैंने आपको समझाया है। वही लाइन अगर एंगल बाइसेक्टर और वही एल्टीट्यूड हो, तीन में से एंगल बाइसेक्टर, मीडियन और एल्टीट्यूड तीन में से कोई दो देकर तीसरा हम लोगों से ध्यान रखना, दो अगर कोई लाइन हो तो तीसरी भी सेम ही होगी। एल्टीट्यूड और एंगल बाइसेक्टर अगर वही लाइन सेम लाइन है तो मीडियन भी वही लाइन होगी। तीनों लाइन एक ही होती है, अगर दो दी हुई है तो तीसरी भी वही लाइन होगी, ध्यान रखना। ये मैंने अच्छे से समझाया था आपको सिमिलरिटी में और कहा भी था कि याद रखना। तो यहाँ से ये लाइन एंगल बाइसेक्टर है और इसको ये लाइन नब्बे डिग्री का कोण भी बना रही है, एक बार आगे बढ़ा दो। और ये इसने कहा है इसके पैरेलल है, गिवन है, डी पैरेलल है बीसी के, ये क्वेश्चन में गिवन है। तो आप लोग मुझे बताइए, यही लाइन तो एल्टीट्यूड का काम कर रही है और यही लाइन एंगल बाइसेक्टर का काम कर रही है, तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा यहाँ से यहाँ तक, बी से पी, बी से ए तक बराबर होगा, पहली बात। और दूसरा यही लाइन फिर मीडियन का काम भी करेगी, आइसोसेलेस ट्रायंगल में वही मीडियन, वही एंगल बाइसेक्टर, वही एल्टीट्यूड होता है। तो मिड पॉइंट आ गया, ये मीडियन का काम करेगी तो मिड पॉइंट आ गया, और मिड पॉइंट से पैरेलल लाइन अगर कभी भी खींचे तो सामने वाले साइड के भी मिड पॉइंट पर ही जाकर मिलती है, ये बात ध्यान रखना। तो बारह है तो ये भी छः, ये भी छः, ए ई का मान पूछा है तो आंसर आ गया सिक्स सेंटीमीटर। तो आइए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। पाँच नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, आप लोग इसको पढ़ लीजिए। कितने आसान क्वेश्चंस दिखवाए हुए हैं। क्रमशः दस और चार सेंटीमीटर लंबाई वाले दो वृत्त ए बी और सी डी के समांतर जीवाएं हैं और केंद्र के एक ही तरफ अगर हैं तो उनके बीच की दूरी क्या होगी। दो पैरेलल कोर्स देने के बाद अगर कभी भी हम लोगों से रेडियस अगर पूछे तो कैसे करते हैं, ध्यान दीजिए। पिछला लेसन में भी एक बार मैं पहले भी बता चुका हूँ, एक बार मैं फिर समझा रहा हूँ, अच्छे से समझाया था वहाँ पर आप लोगों को। दो कोर्स पैरेलल हैं ए बी और सी डी, एक ए बी है और दूसरा अपने पास है सी डी।
ये अपने पास इस प्रकार से दिया हुआ है, मान लो इस पर परपेंडिकुलर P और Q परपेंडिकुलर हैं और इनके बीच की डिस्टेंस दी हुई है तीन, सी डी की लेंथ दी हुई है दस, सी डी की लेंथ दी हुई है दस और ए बी का जो मान दिया हुआ है वो दिया हुआ है अपने पास दिया हुआ है फोर। तो रेडियस अगर पूछे कभी भी हम लोगों को तो रेडियस निकालने का जो तरीका होगा ऐसे क्वेश्चन में वो होता है कि दस अगर दोनों एक ही तरफ हैं तो दोनों का अंतर कितना है छः, दस और चार दोनों का अंतर छः और छः का आधा तीन, दस और चार का अंतर छः उसको आधा करते हैं तीन, क्या दोनों के बीच की डिस्टेंस भी अगर तीन है तो रेडियस फिर आप लोग डायरेक्ट निकाल लोगे दस का स्क्वायर सौ प्लस चार का स्क्वायर सोलह, दस का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर और रूट लेके दो का भाग देते हैं, ये अपना आंसर आ जाएगा। हमेशा और हमेशा ध्यान रखना, आप लोग कभी भी अगर ये एक ही तरफ हो तो दोनों का अंतर करके दो का भाग देते हैं, वो बीच की दूरी होनी चाहिए, और अगर दोनों तरफ हो तो दोनों को ऐड करके दो का भाग देते हैं, वो बीच की दूरी होनी चाहिए। तो फिर डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला आप लोग लगा दोगे कि स्क्वायर करके ऐड करो और दो का भाग दो तो आंसर आ जाएगा। तो ये अपने पास आ गया एक सौ सोलह बटे दो और एक सौ सोलह को टू रूट उनतीस हम लोग लिख सकते हैं। पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, इसको एक्स मान लो, ये तो आपके पास जो कल फॉर्मूला मैंने आपको बताया था जो आपको याद रखना है। दूसरा तरीका आपके पास ये हो सकता है कि यहाँ से यहाँ तक सी डी की लेंथ को आप लोग दस है तो ये परपेंडिकुलर डाला तो पाँच, और ये मान लीजिए रेडियस है, तो एक इक्वेशन यहाँ से बनेगी आर स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर। दूसरी इस ट्रायंगल में यहाँ से यहाँ तक ओ क्यू डी में ये भी रेडियस आर है, कोण नब्बे डिग्री है, चार है तो ये बचा दो, ए बी की लेंथ चार है तो उधर वाला बचा दो, तो यहाँ से लिख सकते हैं आर स्क्वायर बराबर दो का स्क्वायर प्लस एक्स प्लस थ्री का स्क्वायर। इक्वेशन फर्स्ट भी आर स्क्वायर की वैल्यू है, इक्वेशन सेकंड भी आर स्क्वायर की वैल्यू है, दोनों को हम लोग बराबर रख सकते हैं, वहाँ से एक्स का मान आ जाएगा, उसको या तो इक्वेशन फर्स्ट में रख लेना या इक्वेशन सेकंड में रख लेना, आर का मान आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन मैं पहले भी समझा चुका हूँ, सिर्फ डेटा चेंज है, दो तीन बार आया हुआ है ये क्वेश्चन, इसलिए बार बार जब भी मेंस के क्वेश्चंस करते हैं ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा। तो आइए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। आपके सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है क्वेश्चन, आप लोग पढ़ लीजिए। ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज ए बी व डी सी तक बढ़ाई जाती है, यदि वे पी पर मिलती हैं। सी जी एल मेंस 2015 का क्वेश्चन है। P A equals to eight, P B equals to six, P C equals to four, then P D की लंबाई बताइए। ए बी व डी सी को बढ़ाया जाता है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल चक्रीय चतुर्भुज में, ए बी व डी सी को बढ़ाया, चक्रीय चतुर्भुज है ये, ए बी सी व डी, इसको आगे बढ़ाया, ए बी व सी डी को आगे बढ़ाया, जो पी पर मिलता है, पी से ए तक दिया हुआ है आठ, पी से ए तक यहाँ तक टोटल, पी से बी तक दिया हुआ है छः, ये दिया हुआ है छः, पी से सी तक चार है, देन हमें लेंथ पूछे पी डी की।
इसकी लेंथ क्या होगी? दो कोर्ड्स आगे बढ़ाने पर अगर सर्कल के बाहर अगर इंटरसेक्ट करें तो आप लोगों को पता होगा, ऐसा मैंने लिखवाया था अगर याद हो तो P A into P B बराबर P C into P D. और थ्योरी में मैं आप लोगों को ये भी समझा चुका हूँ, थ्योरी में मैं आपको ये समझा चुका हूँ कि अपने पास P A into P B बराबर P C into P D क्यों होता है, ये भी मैंने थ्योरी में आप लोगों को समझाया था। तो पी से ए तक अपने पास आठ है, पी से बी तक अपने पास छः है, पी से सी तक चार है और पी से डी तक फाइंड आउट करना है। तो पी से डी तक की जो वैल्यू आ गई वो आ जाएगी, सोल्व करने पर चार से कट गया दो बार और सोल्व करने पर अपने पास आ जाएगा ट्वेल्व। ये अपना आंसर था क्वेश्चन नंबर छः। तो देखो हम लोग मेंस के क्वेश्चंस कर रहे हैं, फिर आप लोगों को लगेगा कि सर इतना आसान, इतना आसान, इतना आसान कैसे आ रहा है। ध्यान रखना 17 मेंस का जो हो हल्ला हुआ था, जो हवा हुआ था कि बहुत ज़्यादा पेपर हार्ड आ गया, आप लोग आगे आगे जैसे जैसे हम लोग चलते जा रहे हैं 17 मेंस के क्वेश्चंस भी मैं डालूंगा, आप खुद देखना कि कितने आसान थे वो। आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, जो एक आसान क्वेश्चन और कुछ इसमें सीखने को मिलेगा। तो ध्यान दीजिए बोर्ड पर, यदि एक चतुर्भुज के कोणों का अनुपात दो अनुपात सात अनुपात दो अनुपात सात हो तो निम्न में से कौन सा ठीक होगा? पैरेललोग्राम, रोम्बस, ट्रिपेजियम या स्क्वायर। एंगल्स का रेशियो दिया हुआ है टू इस टू किसी भी क्वाड्रिलेटरल के सेवन, टू इस टू सेवन। तो हमें ये पता है कि क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल्स का सम थ्री सिक्सटी होता है। थ्री सिक्सटी को इस रेशियो में बांटोगे आप लोग तो अपने पास टोटल अपने पास एटीन, पहला चाहिए तो दो से गुना कर दो, किसी भी इस, इस रेशियो में बांटना है, मतलब जिस भी तरीके से आप बांटना चाहो, तो यह आ जाएगा चालीस, थ्री सिक्सटी अपॉन एटीन इंटू कर देंगे सेवन से, यह आ जाएगा वन फोर्टी। ऐसे ही ये चालीस आ गया है, ये वन फोर्टी, ये चालीस आ गया है, ये वन फोर्टी, इस प्रकार से। तो किसी भी क्वाड्रिलेटरल के अगर चारों अपोजिट एंगल्स बराबर हैं, चालीस, वन फोर्टी, चालीस और वन फोर्टी, अगर अपने पास अपोजिट एंगल्स बराबर भी हैं और अपने पास एडजेसेंट एंगल का सम वन एटी अगर है तो वो या तो पैरेललोग्राम होगा या रोम्बस होगा। तो यहाँ दोनों ऑप्शन है, पैरेललोग्राम भी हो सकता है, रोम्बस भी हो सकता है। इतना ध्यान रखना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ इतना ही पता है कि अपोजिट एंगल बराबर और एडजेसेंट पास पास वाले कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री, तो पैरेललोग्राम हम लोग टिक करेंगे। रोम्बस अगर टिक करना है तो उसके लिए एक प्रॉपर्टी हमें और चाहिए, वो या तो ये चाहिए कि अपने पास दोनों डायगोनल्स नब्बे डिग्री पर काटते हैं, या हमें फिर ये चाहिए कि अपने पास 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 वाली साइड बराबर है। उसके लिए अपने पास हमेशा और हमेशा एक प्रॉपर्टी और चाहिए। तो जब तक सिर्फ इतना ही पता है तो अपना आंसर होगा पैरेललोग्राम होगा, समांतर चतुर्भुज होगा, ये आप लोग ध्यान रखना। आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ पर आपके सामने बोर्ड पर लिखा हुआ है, आप लोग चेक कर लीजिए। देखो कितना आसान क्वेश्चन, सीजीएल मेंस 14 का क्वेश्चन है ये, और जो एकदम आसान क्वेश्चंस थे उनको मैं बीच-बीच में छोड़ रहा हूँ, फिर वो करवाने की ज़रूरत नहीं है। और एक बार जैसे मैं क्वेश्चन करवा दूँ, सीजीएल 2011 मेंस में आना शुरू हुआ था, उसमें 3 क्वेश्चन आए थे सीजीएल मेंस में 2011 में। उसके बाद आप लोग जितने क्वेश्चंस मैं करवा दूँ एक बार उनको अच्छे से कर लो, और फिर जो क्वेश्चंस मैं बीच से छुड़वा रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन छुड़वा रहा हूँ, वो खुद से ही हो जाएंगे। तो ये मत सोचना कि सर सारे क्वेश्चन ही करवाओ इस चैनल पर, सारे मैं बीच से छोड़ रहा हूँ, आप लोग खुद कर लेना। 11 से लेकर 17 तक के सारे क्वेश्चन खुद ही हो जाएंगे, बेसिक भी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। टफ क्वेश्चन साथ साथ करना ताकि कभी ऐसा से टफ दे दे तो वहां से आप लोग कर सको। यदि एक समद्विबाहु त्रिभुज पढ़ लीजिए, प्रत्येक समान कोण की लंबाई, समान भुजा की लंबाई ए है और तीसरी भुजा बी यूनिट है, तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? या तो समद्विबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला याद है, या फॉर्मूला याद अगर नहीं है तो ये अपने पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ये ए है, ये ए है और ये बी है। ये आपको पता होगा कि आइसोसेलेस ट्रायंगल में अगर एल्टीट्यूड डाल दिया जाए तो वो मीडियन का काम भी करेगी, मिड पॉइंट भी होगा। तो बी था तो B by two. A square में से इसका स्क्वायर माइनस करोगे तो इसकी हाइट आ गई A square minus B square by four. अब क्षेत्रफल पूछा है, या तो फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको, फॉर्मूला याद नहीं है कोई ज़रूरी नहीं फॉर्मूला याद ही हो, आप ऐसे भी कर सकते हो। तो हाफ इंटू बेस, बेस तो कितना है अपने पास बी, इंटू हाइट कितनी है अपने पास, इसको सोल्व कर लो, four A square minus B square, root के अंदर four A square minus B square और चार का रूट करोगे तो दो, तो ये अपने पास आ गया बी बाई फोर और four A square minus B square. किसी का फॉर्मूला रटा हुआ है तो डायरेक्ट आप लोग लिख सकते हो, नहीं रटा हुआ तो भी कोई बुरी बात नहीं है, आप लोग ऐसे कर सकते हो, अपना आंसर आ गया। तो इतने आसान क्वेश्चंस आए थे। अब आप लोगों को लगेगा कि सर ये इतने आसान क्वेश्चन आप क्यों करवा रहे हो। ध्यान रखना ये आसान क्वेश्चन में से भी मैंने हार्ड क्वेश्चन छाटे हैं, जो आसान आसान थे ना एकदम, उसमें से भी मुझे लगा कि थोड़ा सा ये ठीक ठाक है, उसी को मैं करवा रहा हूँ। बाकी तो इससे भी आसान पेपर आया था फोर्टीन, फोर्टीन में आसान पेपर आया था एकदम, फिफ्थ हमेशा ही आसान आया पेपर, तो वो डिपेंड करता है आप पर कि आपके लिए टफ है या आसान है, वो आप पर डिपेंड करता है। ए बी सी एक ऐसा त्रिभुज है, क्वेश्चन नंबर 9 में पढ़ रहा हूँ, जो डी ई पैरेलल बी सी और ए डी और डी बी का रेशियो दिया हुआ है फाइव इज टू फोर और डी और बी सी का रेशियो पूछा है, सीजीएल मेंस 14 का क्वेश्चन है। तो देखो ए बी और सी, यहाँ पर लिखा हुआ है डी ई पैरेलल है बी सी के, डी बी सी के पैरेलल है और यहाँ पर ये दिया हुआ है डी ई अपने पास ए ए डी और डी बी, ए डी पाँच है और डी बी अपने पास चार है और डी और बी सी का रेशियो पूछा है। कम से कम मैं सौ बार बता चुका हूँ, पैरेलल लाइन होते ही दोनों के दोनों triangle similar, A D B A D E A D E similar हो जाएगा किसके साथ, ए बी सी के साथ, और सिमिलरिटी में साइड्स का ratio A D upon A B बराबर डी अपॉन बी सी बराबर ए ई अपॉन ए सी। तो अपने पास ये पाँच है, ये नौ है, तो छोटे वाले की पाँच, बड़े वाले की नौ, तो छोटे वाले की पाँच और बड़े वाले की नौ। यही पूछा डी और बी सी का रेशियो, तो डी बी सी का रेशियो वही आना है फाइव इज टू नाइन, क्योंकि ए डी पाँच और ए बी नौ, तो रेशियो फाइव इज टू नाइन ध्यान रखना। आसान क्वेश्चन आए थे, बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन, देखिए आप लोग। अगला आप देखिए क्वेश्चन नंबर अपने पास लिखा हुआ है टेन, इसमें लिखा हुआ है दो कोसेंट्रिक सर्किल जिनकी त्रिज्या, पढ़ रहा हूँ आप लोग भी पढ़ लीजिए, सेवनटीन और ट्वेंटी फाइव है। एक रिजु रेखा, हिंदी मीडियम वाले ध्यान रखना, रिजु रेखा स्ट्रेट लाइन को बोलते हैं। पी क्यू आर एस वृत्त वृत्त को पी तथा एस पर और छोटे को क्यू तथा आर पर काटती है। क्यू आर सिक्सटीन है, पी एस की लंबाई कितनी होगी। देखो दो कोसेंट्रिक सर्किल हैं जिनका सेंटर एक ही है, इसने कहा है P Q R S, P है, क्यू है, आर है और एस है। इस प्रकार से Q R equals to sixteen, Q R की वैल्यू जो दी हुई है वो दी हुई है हम लोगों को सिक्सटीन। पी एस की लंबाई कितनी होगी अगर इसकी त्रिज्या जो दी हुई है, ये त्रिज्या दी हुई है इसने पच्चीस और ये त्रिज्या दी हुई है सेवनटीन, तो आप एक काम कीजिए, यहाँ से परपेंडिकुलर डालो, परपेंडिकुलर मिड पॉइंट पर आकर मिलेगा ये पॉइंट यहाँ पर, तो आप लोग ये सिक्सटीन अगर है तो इधर भी आठ बचा, इधर भी आठ बचा, क्योंकि सोलह था यहाँ से यहाँ तक, तो परपेंडिकुलर हमेशा मिड पॉइंट पर मिलता है। छोटे वाले सर्कल की बात करें तो, तो सत्रह के स्क्वायर में से आठ का स्क्वायर माइनस करोगे तो ये आ गया पंद्रह। अब हम लोग बड़े वाले सर्कल की अगर बात करें ट्रायंगल की यहाँ से यहाँ तक, तो देखिए नब्बे डिग्री के सामने ये तो पच्चीस है और ये अपने पास पंद्रह है। पच्चीस के स्क्वायर में से पंद्रह का स्क्वायर माइनस करोगे तो ये यहाँ से यहाँ तक बीस आ जाएगा। और बड़े वाले सर्कल में भी ये कोड का काम करिए, परपेंडिकुलर मिड पॉइंट पर, ये अगर बीस है तो इधर वाला भी फिर बीस ही होगा, और बीस और बीस चालीस। पी एस की लंबाई इसने पूछा है तो ये अपना आंसर आ गया चालीस। तो बीच बीच में मैं ऐसे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए देता रहता हूँ, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस, टफ क्वेश्चंस भी बीच बीच में मैं सीरीज़ में डाल रहा हूँ। तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन इसलिए करता हूँ मैं आपके लिए क्योंकि अपने पास, और मैंने ध्यान रखना इजी क्वेश्चंस एकदम सारे इजी थे, उसमें जो ठीक ठाक थे उसको छांट के आपके लिए करवाएं ताकि आपको थ्योरी याद बनी रहे। तो बीच बीच में ऐसे क्वेश्चंस हम लोग करते रहेंगे। तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही, अभी हम लोग अगली क्लास में मिलते हैं कल शाम को, तब तक के लिए bye bye, take care, see you in the next lesson.